हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। इसमें हम बात करेंगे HTTP response status codes के बारे में। तो दोस्तों, हमने पिछली वीडियो में बात किया HTTP के बारे में, रिस्पांस रिक्वेस्ट और HTTP मेथड्स के बारे में। तो जो हमारा HTTP जब रिक्वेस्ट होते हम करते हैं किसी क्लाइंट से, जो हमारा मान लीजिए एक हमारा क्लाइंट मशीन हो गया, क्लाइंट से जब हम सर्वर की तरफ जाते हैं, क्लाइंट से हम सर्वर की तरफ जाते हैं, तो हम मेथड्स HTTP मेथड्स को यूज़ करके HTTP मेथड्स को यूज़ करके हम रिक्वेस्ट करते हैं। सर्वर जो मेथड यूज़ करते हैं हम, उसके बारे में हमने पिछली वीडियो में बात किया। आप आई बटन पर क्लिक करके वीडियो देख सकते हो। जब हम रिक्वेस्ट करते हैं मेथड्स के थ्रू तो सर्वर हमारा रिस्पांस में स्टेटस कोड सेंड करता है और रिस्पॉन्स सेंड करता है। तो आज इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करेंगे कि जो डिफरेंट स्टेटस कोड्स होते हैं उनके क्या मतलब होते हैं और किस किस सिनेरियोज में हमें कौन से स्टेटस कोड कोई सर्वर सेंड करता है। तो दोस्तों आगे चलते हैं, हम बात करते हैं कुछ कॉमन स्टेटस कोड्स के बारे में। दोस्तों जो सबसे कॉमन स्टेटस कोड्स आपने देखा होगा, अगर आपने पैकेट कैप्चर किया होगा या आपने आपने डेवलपर मोड को किसी ब्राउज़र में चेक किया होगा तो आपको इस तरीके का स्टेटस कोड 200 दिखता होगा। ये स्टेटस कोड हमारा जो होता है ओके स्टेटस कोड या सक्सेसफुल सक्सेसफुल स्टेटस कोड होता है। मतलब जब हमारी रिक्वेस्ट, जो हमने रिक्वेस्ट की है सर्वर से, जब हमारी रिक्वेस्ट फुलफिल हो जाती है विदाउट एनी इशू, तो हमें ये वाला स्टेटस कोड मिलता है, जिसको जो होता है 200 ओके। ये सर्वर की तरफ से क्लाइंट को ये स्टेटस कोड मिलता है, ये इसको HTTP status code बोलते हैं। उसके अलावा हमें 301, 400, 401, 403 और इस तरह से बहुत सारे मिलते हैं हमने, बट इस, इस इन कुछ चुनिंदा HTTP कोड के बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। दोस्तों चलते हैं आगे, हम एक एक स्टेटस कोड के बारे में थोड़ा डिटेल में जाने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं 201 के बारे में, तो सॉरी 200 के बारे में। सो जो दोस्तों जो 200 स्टेटस कोड होता है ओके या सक्सेसफुल इसको बोलते बोलते हैं। Response code indicates that the request was successful. मतलब जो हमने क्लाइंट की तरफ से गेट रिक्वेस्ट या कोई भी रिक्वेस्ट, जो ये मेथड हमने जो पिछली वीडियो में बात किया, जो हम रिक्वेस्ट सेंड करते हैं सर्वर की तरफ, उसके रिस्पॉन्स में जब हमें क्लाइंट रिस्पॉन्स करता है 200 ओके, तो उसका मतलब ये है कि जो हमारी रिक्वेस्ट थी वो सक्सेसफुल हो गई है and the server has return the requested content. मतलब जो हमने कंटेंट रिक्वेस्ट किया था सर्वर से, सर्वर ने हमें सेम वही content without any issue return कर दिया है और यहाँ पे कोई इशू नहीं है। लाइक uh, uh, अगर एग्जांपल पे बात करें कि हमने मान लीजिए सर्वर पे कोई यूआरएल एंटर किया W W dot example dot com, तो ब्राउजर ने हमें अगर वेब पेज दिखा दिया विदाउट एनी इशू, तो उस केस में अगर, अगर आप चेक करोगे तो हमें 200 ओके रिस्पॉन्स हमें आता है। ये हमारा सबसे कॉमन जो HTTP रिस्पॉन्स देखने को मिलता है ये वही होता है। उसके अलावा दोस्तों हम बात करते हैं 301 की। 301 जो हमारा होता है ये भी एक आपने देखा ही होगा, ये भी थोड़ा कॉमन ही है, बट ये नॉर्मल सिनारियोज में हमें ये देखने को नहीं मिलता। तो देखिएगा 301 moved, like it it is known as 301 moved permanently. तो ये क्या होगा, HTTP response code is used when a requested resource has been permanently moved to a new location. For example मान लीजिए हमने क्या किया कि एक जो, जो सर्वर हमारा है, जो सर्वर मान लीजिए हमारा एग्जाम्पल डॉट कॉम है, एग्जाम्पल डॉट कॉम और उस पर हमने क्या किया, उस पर एक गेट रिक्वेस्ट सेंड की कि हमने index dot P H P file को हमें चेक करना है उस वेब सर्वर पे। बट उस वक्त जो है ये index dot P H P file जिस लोकेशन पे थी उस लोकेशन पे नहीं है, या तो एक किसी अलग सर्वर पे मूव हो गई है या फिर उसी सर्वर पे दूसरे दूसरे जो है लोकेशन में या दूसरे फोल्डर में मूव हो गई है। तो हमने ये तो सेटिंग्स हो जो होती है सर्वर पे बैकग्राउंड में सेटिंग होती है आ, कि हमें रिडायरेक्ट करना पड़ता है। बेसिकली क्या करते हैं हम इस जो कंटेंट जो भी लुक करता है इस वाले कंटेंट के लिए उसको रिडायरेक्ट रिडायरेक्ट करके हम जो इसकी नई लोकेशन होती है वहाँ पर रिडायरेक्ट कर देते हैं। बट रिडायरेक्ट करते समय, रिडायरेक्ट होने से पहले हमें एक जो रिस्पॉन्स सर्वर सेंड करेगा that the content you requested has been moved permanently, कि ये ये रिटर्न हो गया है, लाइक रिसोर्स जो है चेंज हो गया, उसकी लोकेशन चेंज हो गई। तो अगर आप फ्यूचर में आप रिक्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप ये वाली लोकेशन यूज़ कर सकते हो। तो ये इसलिए इस्तेमाल किया जाता है कि ताकि अगर आपने आपको पता नहीं है कि वेबसाइट का लोकेशन चेंज हो गया है या कंटेंट का लोकेशन चेंज हो गया है, तो आप उस केस में पुराना ही लोकेशन एंटर करोगे, बट आपको जो रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट में आपको जो नया पेज का लोकेशन होगा वो रिटर्न कर देंगे और आपको रिटर्न करने से पहले जो मैसेज आएगा 301 का मैसेज आएगा। तो दोस्तों चलिए आगे बात करते हैं दूसरे स्टेटस कोड के बारे में। दोस्तों एक स्टेटस कोड जो देखने को मिलता है बहुत ज़्यादा होता है 400 बैड रिक्वेस्ट। ये कब देखने को मिलता है? HTTP response code is used when the server can not understand और process the client's request due to invalid syntax और malformed parameters. In simple terms it means that the server can not fulfil the requested request because the client message is incorrect और इनकम्प्लीट। ये दोस्तों इसका मोस्ट लाइक कॉमन जो सिनेरियो आप देख सकते हो कि जैसे आपको किसी वेबसाइट में मांगा गया कि आप अपना user name and password enter करो और आपने जो यूज़र नेम और पासवर्ड में से जो भी कुछ इंटर किया अगर वो रॉन्ग होता है तो सर्वर आपको 400 बैड रिक्वेस्ट सेंड करेगा कि जो आपने इनपुट प्रोवाइड किया सर्वर को वो इनपुट सही नहीं है। तो उस केस में आपकी जो रिक्वेस्ट होगी उस रिक्वेस्ट का रिस्पॉन्स 400 बैड रिक्वेस्ट करके आपको मिलेगा। दोस्तों अगली जो हमारा स्टेटस कोड होता है वो 401 Unauthorised करके ये स्टेटस कोड आपको देखने को मिलता है। इसका मतलब है HTTP response code is used when the client's request requires authentication। मतलब कि आपने मान लीजिए एक रिक्वेस्ट किया है गेट मेथड के through index dot P H P देखने के लिए, बट ये जो फाइल है वो रिस्ट्रिक्टेड है and only authorised person can access this file. तो उस केस में क्या होगा कि सर्वर आपको बोलेगा कि आप ऑथराइज्ड नहीं हो इस फाइल को देखने के लिए। तो ये आपको जो रिस्पांस कोड आएगा 401 Unauthorised, मतलब कि आपने रिक्वेस्ट किया और रिसोर्स सही है बट रिसोर्स को एक्सेस करने का, रिसोर्स को देखने का आपके पास परमिशन नहीं है, आप ऑथराइज्ड नहीं हो उसके लिए। और आपको पहले अपने आप को ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा तभी आप इस सर्वर को देख पाओगे, मतलब आपको लॉगिन करना पड़ेगा उस उस चीज़ को, उस फाइल को देखने के लिए। तो ये 401 जो स्टेटस कोड आता है उस केस में हमें ये देखने को मिलता है। दोस्तों आगे बात करते हैं दूसरे स्टेटस कोड के बारे में।
403 Forbidden, ये भी बहुत कॉमन ही आपको देखने को मिलता है, जिस केस में अगर हमारी रिक्वेस्ट डिनाई होती है तो ये भी बहुत कॉमन हमें देखने को मिलता है। इसका मतलब क्या है, HTTP response code is used when the server understand the client's request. मतलब सर्वर को आपकी रिक्वेस्ट समझ में तो आ गई है कि क्या रिक्वेस्ट आपने की है, but the client is not guaranteed permission to access the requested resource. मान लीजिए कि आपने सर्वर पे ऑथेंटिकेट भी किया अपने आप को और आपकी रिक्वेस्ट सर्वर को समझ भी, समझ में भी आ गई है, बट आपने जिस चीज़ के लिए रिक्वेस्ट किया है आपको, आपको उसके लिए आप गारंटेड नहीं हो, आपको परमिशन नहीं है कि आप वो एक्शन ले पाओ। मान लीजिए बहुत बार क्या होता है कि आपको रीड ओनली एक्सेस दिया गया हो किसी चीज़ का, आप और आप उस पर डिलीट या एडिट करना चाहते हो तो आपको एडिट की परमिशन नहीं है, तो उस केस में आपको जो रिटर्न मैसेज आएगा वो 403 Unauthorised का मैसेज आएगा, सॉरी 403 Forbidden का मैसेज आएगा, ये टाइपो है, तो यहाँ पे Forbidden का मैसेज आपको देखने को मिलेगा। अ, दोस्तों आगे बात करते हैं दूसरे HTTP कोड के बारे में। तो एक ये बहुत कॉमन आपको देखने को मिलेगा, ये तो ये नॉर्मली और सब जानते हैं, इस, इसकी तो काफ़ी मीम भी बनती है। तो ये जो 404 not found HTTP response code, ये बेसिकली क्या होता है कि मान लीजिए आपने किसी वेबसाइट पे कोई रिसोर्स लोकेट कर रहे हो, आप किसी वेबसाइट पे कोई पेज पे जा रहे हो और किसी वेबसाइट पे ही जा रहे हो। नॉर्मली क्या होता है कि अगर वो कंटेंट वहाँ पे अवेलेबल नहीं है, आपने लाइक आपने कोई फेसबुक पोस्ट की है और पोस्ट डिलीट कर दिया, बट आपने उस पोस्ट का लिंक किसी को शेयर कर रखा है, तो जब कोई उस लिंक के थ्रू उस पोस्ट पे जाएगा तो पोस्ट वहाँ पे नहीं है, मतलब आप जिस रिसोर्स, रिसोर्स को देख रहे हो वो रिसोर्स वहाँ पे अवेलेबल नहीं है, उस केस में सर्वर क्या रिटर्न करेगा आपको 404 Not found, मतलब कि आपने जिस रिसोर्स का लिंक दिया, आपने जिस रिसोर्स की रिक्वेस्ट की है वो रिसोर्स अभी अवेलेबल नहीं है, वहाँ पे रिसोर्स हट चुका है, तो उस केस में आपको 404 का Status Code देखने को मिलता है। दोस्तों एक और जो स्टेटस हमें Status Code देखने को मिलता है 500 Internal Server Error is an HTTP response code that indicates a problem on the server side while processing the client's request. It is generic error message and, uh, when used when the server encounters an unexpected condition, uh, that prevents it from fulfilling, fulfilling the request. मतलब मान लीजिए आपने सर्वर से कोई रिक्वेस्ट की, गेट रिक्वेस्ट मान लीजिए ये पेज देखने के लिए, but the server is not responding with the appropriate request, मतलब कि हो सकता है सर्वर का मेमोरी हाई हो, उस पर कोई दिक्कत हो, uh, या प्रोसेस उस, उस टाइम पे प्रोसेस नहीं कर पा रहा हो और इसके पास अप्रोप्रिएट रिस्पांस नहीं है कि लाइक जो हमने पिछले रिस्पॉन्सेज बात की उसमें से कोई रिस्पॉन्स इसके पास नहीं है, और मान लीजिए मेमोरी हाई है, प्रोसेस नहीं कर पा रहा रिक्वेस्ट को, तो उस केस में क्या होगा, सर्वर जो रिक्वेस्ट सेंड करेगा और जो रिस्पॉन्स सेंड करेगा उसमें 500 Internal Server Error करके आपको रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। मतलब सर्वर ने आपकी रिक्वेस्ट फुलफिल नहीं की है due to some internal error on the server only. ये क्लाइंट की तरफ से कोई इसमें इशू नहीं है, मतलब सर्वर रिक्वेस्ट आपकी फुलफिल नहीं कर पा रहा है। इसमें क्या होता है, सर्वर टीम को देखना पड़ता है कि सर्वर क्यों आखिर ऐसा कर रहा है, उसको उसमें क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों एक और जो रिक्वेस्ट हमारे जो हमारा Status Code होता है 502 Bad Gateway, 502 Bad Gateway दोस्तों ये उसके सिनेरियोज में आता है जहाँ पे हमारा जो HTTP जो हमने सर्वर पे रिक्वेस्ट की है, मान लीजिए ये हमारा एग्जाम्पल डॉट कॉम का सर्वर है, ठीक है, ये हमारा एग्जाम्पल डॉट कॉम का सर्वर है और हमने रिक्वेस्ट की है इस पे देखने के लिए index dot P H P. But क्या होता है कि बहुत से सर्वर्स जो हमारा ए रिकॉर्ड होता है उसमें आ, सर्वर जिस का जिस सर्वर का आईपी हमें मिलता है उस एक्चुअल सर्वर हमें सर्व नहीं कर रहा था, बट उसके वो एज अ प्रॉक्सी काम करता है, बट एक्चुअल जो सर्वर होता है वो हमारा आप यहाँ पे कोई लोड बैलेंसिंग, मान लीजिए सर्वर ए या सर्वर बी या सिर्फ सिंगल सर्वर भी हो सकता है, बट हमारा जो रिक्वेस्ट लैंड होगा वो प्रॉक्सी पे लैंड होगा, क्योंकि जो, आ, जो सर्वर के आईपी में एड्रेस मिलेगा मेरे रिकॉर्ड में वो इस प्रॉक्सी का आईपी होता है। तो हमारी रिक्वेस्ट प्रॉक्सी सर्वर पे लैंड करेगी और प्रॉक्सी सर्वर रिक्वेस्ट करेगा हमारे जो पीछे आ, आ, जो मेन हमारा इंटरमीडियरी जो हमारे सर्वर्स होते हैं उनको रिक्वेस्ट करेगा। बट सम केसेस में क्या है कि इन सर्वर के रिस्पॉन्स प्रॉपर नहीं होती, अनएक्सपेक्टेड रिस्पॉन्स सर्वर से मिलता है यहाँ पे। तो ये जो हमारा जो प्रॉक्सी सर्वर है, अगर इसको प्रॉपरली रिस्पॉन्स यहाँ से नहीं मिल रहा है ड्यू टू एनी रीज़न, तो ये एक हमें five zero three bad gateway response करके एक मैसेज सेंड कर देगा क्लाइंट की तरफ। तो ये आपको सिर्फ उसी केस में मिलेगा जहाँ पे आपकी रिक्वेस्ट प्रॉक्सी पे जाती है और प्रॉक्सी एक रिक्वेस्ट सेंड करता है जो एक्चुअल वेब सर्वर्स होते हैं उनको, और उस केस में हमें अगर प्रॉपर रिस्पांस नहीं मिल रहा है वेब सर्वर से प्रॉक्सी की तरफ, तो प्रॉक्सी हमें 502 Bad Gateway error response हमें सेंड कर देगा क्लाइंट की तरफ। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको इतना समझ में आया हो। और आ, मैंने पिछली वीडियो बनाई थी, अगर आपने वो नहीं देखी तो आप आई बटन पर क्लिक करके वीडियो भी देख सकते हो, जिसमें हमने HTTP मेथड्स के बारे में बात की। दोस्तों आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें। धन्यवाद दोस्तों।